Hi friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeons. दोस्तों आज बात करते हैं post operative care after the ear surgery. Lot of patient have lot of questions sir, surgery के बाद ये खाना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, सो we discuss. But video में आगे बढ़ने से पहले दी गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब को सब्सक्राइब करना ना भूले, जिससे अनेक ऐसे उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों ईयर सर्जरी यूजुअली बहुत सारे रीजंस होते हैं, इंडिकेशंस होते हैं जिसके कारण हम ईयर सर्जरी करते हैं। ईयर के जो हमारा ड्रम होता है, कान का पर्दा होता है, उसमें यूजुअली जो परफोरेशन होता है, छेद होता है, उसके लिए ईयर सर्जरी करते हैं। बहुत बार जो है कान की हड्डी गली हुई होते हैं, ईयर के अंदर जो डिस्चार्ज होता है उसको करेक्शन करने के लिए। बट इन सब के बाद एक प्रोटोकॉल है, एक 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 सिस्टमेटिक वे है जो हमें फॉलो करना चाहिए, जिससे हमारे जो सर्जरी के रिजल्ट्स हैं वी गेट बेटर। सो सबसे पहले जब हमारी सर्जरी होती है, सर्जरी के बाद यूजुअली क्या होता है दोस्तों, इसमें ईयर सर्जरी में just to give the protection to the ear, इसमें क्या होता है कि एक बैंडेज ईयर के ऊपर लगाया जाता है, जिसको हमारी मेडिकल लैंग्वेज में मैस्टॉइड ड्रेसिंग बोलते हैं। वो एक जो बैंडेज है वो अंदर उसमें जो है वो स्ट्राइल कुछ गोज पीसेज वगैरह लगा के हमारा जो कान का ये बाहर का पार्ट है पिन्ना, उसको कवर करने के लगा के, और वो कुछ लेयर्स के अंदर एक बैंडेज होता है, उससे हमारा ईयर कवर रहता है। आप उधर की करवट्स हो सकते हो, आप जो है बाहर भी घूम सकते हो, सो हमारे ईयर का प्रोटेक्शन रहता है। अब दोस्तों इसमें जो ये बैंडेज है, जो मैस्टॉइड ड्रेसिंग है, इसके कारण कई बार क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं वो मैं बता देता हूँ, जिसके लिए बहुत बार पेशेंट्स के रात को दो-दो बजे भी कॉल आते हैं। मोस्ट कॉमन एक तो क्या होता है कि ये जो ड्रेसिंग जो होती है उसके कारण हमारी जो आई होती है, आई पे क्या होता है बहुत बार इडिमा आता है। इडिमा मतलब स्वेलिंग, तो यहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है। बहुत बार क्या है ये जो आई लिड है यहाँ पे भी स्वेलिंग आ जाती है और पेशेंट बड़ा पैनिक हो जाता है, अरे डॉक्टर ये कहीं कान का जो है ऑपरेशन किया उससे आँख पे तो फ़र्क नहीं आ गया। दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि जब ये बैंडेज जो होती है उसके कारण हमारा वीनस सर्कुलेशन जो हैम्पर्ड होता है, उसके कारण मोस्ट कॉमन जो ये हमारे जो थिन टिश्यू होते हैं आँख के पास में है, यहाँ पे आईब्रो पे है, ये क्या है कई बार थोड़ी स्वेलिंग आ जाती है। उस स्वेलिंग के कारण क्या है थोड़ा सा हमें अटपटा लगता है, बट वो एक नॉर्मल चीज़ है। डॉक्टर उसके लिए ऑलरेडी जो है वो मेडिकेशन दिए है। आपको क्या करना है उसके लिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है, you just take a blade and वो जो हमारी जो ड्रेसिंग है उसको ढीला कर लेना है। कितना ढीला कर लेना है, एटलीस्ट एक या दो फिंगर ईजिली उसके अंदर चली जाए, पहली बात तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सेकंड मोस्ट कॉमन जो पेशेंट की कंप्लेंट होती है कि, कि, कि डॉक्टर साहब जैसे मेरी पट्टी के अंदर, मेरी ड्रेसिंग के अंदर अंदर ऐसा लग रहा है जैसे कोई मवाद हो गई हो। दोस्तों ये जो क्यों होता है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जब सर्जरी करते हैं, जब हम ईयर ड्रम का ट्रांसप्लांट करते हैं, ईयर ड्रम क्या होता है बेसिकली जो हमारी एक मसल होती है उसका एक पार्ट होता है, उसको हार्वेस्ट करके कान के अंदर जो परफोरेशन है वहाँ लगाया जाता है। ईयर ड्रम जो पर्दा है वो कोई इंपॉर्टेंट नहीं होता। बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये होता है कि मेरे को तो अच्छा वाला बाहर वाला पर्दा लगाना, जापान वाला लगाना। दोस्तों ऐसा नहीं है।
ये इसमें जो एक, एक टिश्यू की लेयर होती है जो हार्वेस्ट करके वहाँ लगाया जाता है। तो वो लगाने के बाद में क्या है कि वहाँ उसके ऊपर एक जेली होती है, उसमें एंटीबायोटिक सॉक करके और उसको फिल कर दिया जाता है हमारे बाहर के ईयर को, जिसको हम एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल ये बोलते हैं। सो, ये जो एंटीबायोटिक जो उस जेल में है वो हमें ऐसा लगता है कि अंदर कुछ क्रॉलिंग कर रहा है, अंदर कुछ मूव कर रहा है, अंदर कुछ मवाद हो रही है। सो, इसके लिए हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। नंबर थ्री दोस्तों, बहुत बार क्या होता है कि जब हम कुछ सॉलो करते हैं तो पेशेंट की कंप्लेंट होती है कि पहले तो ऐसी आवाज़ नहीं आती, इसमें कट्स या टप्स इस टाइप की आवाज़ आ रही है। सो, दोस्तों इसमें क्या होता है कि ये भी एक नॉर्मल चीज़ है, क्योंकि जब हम सोलो करते हैं कान और नोज के बीच की एक ट्यूब होती है, that we call the Eustachian tube. So जब हम ब्रीदिंग करते हैं, हम कुछ सोलो करते हैं तो यूस्टेकियन ट्यूब का एंड ओपन होता है, अंदर ईयर जाती है आती है। बट पेशेंट के जब परफोरेशन होता है तो हमें इतना अप्रिशिएट नहीं होता, बट बहुत बार जब उसकी कान के अंदर पर्दा लग जाता है तो वो साउंड उसको अप्रिशिएट होती है एंड वो टेंशन में आ जाता है कि बिकॉज उसके लिए वो नहीं है। So that is also a normal thing, उसके लिए भी हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये हो गया दोस्तों, जब हमारे मैस्टॉइड ड्रेसिंग रहती है सेवन डेज पे या टेन डेज पे, कुछ सर्जन्स का अलग अलग प्रोटोकॉल्स है। I usually ask to my patient after the ten days for remove the dressing. दस दिन बाद जब हम ड्रेसिंग हटाते हैं उसके बाद हमें क्या क्या केयर करनी है। अगर आपका पोस्ट ऑरल टेक्निक से सर्जरी हुई है, पोस्ट ऑरल मतलब कान के पीछे आपका चीरा लगा हुआ है, तो दोस्तों हमें थोड़ा सा पानी से एटलीस्ट दस पंद्रह दिन बचाव करना है, वो थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। एटलीस्ट जो है तीन दिन तो दो या तीन दिन बाद अगर आप बात लेते हैं, शैम्पू करते हैं, तो पीछे आपको बहुत ज़ोर से रगड़ की नहीं लगानी है, ऐसे रगड़ना नहीं है। And you just applied a simple Neosporin ointment जो पीछे की तरफ आपको वो लगाना है। अगर आपका सर्जरी जो है वो, वो एंडोरल टेक्निक से हुआ है, एंडोस्कोपिक टेक्निक से हुआ है, बाहर से कहीं कान पे चीरा नहीं लगा, तो उसमें क्या है बाहर से कोई प्रिकॉशंस वगैरह की ऐसा कुछ ज़रूरत नहीं है। बट नहाते टाइम पे अंदर ईयर में पानी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों दस दिन बाद में हमें वापस मैस्टॉइड ड्रेसिंग की यूजुअली ज़रूरत नहीं होती है। तो अब हमारे जो कान का जो नया पर्दा है, जो ईयर ड्रम हमने ग्राफ्ट किया है, उसकी प्रोटेक्शन करने के लिए कान में जो जेली लगी हुई है वो यूज़फुल होता है। सो वो कई बार क्या होता है कि पेशेंट के जो अंदर लगा है वो यूजुअली जो है वो जब सर्जरी के जब 21 दिन हो जाते हैं या एक महीना हो जाता है तो उसको रिमूव कर दिया जाता है। बट कई बार बिफोर टू टाइम वो लिक्विफाई होके बाहर भी आ जाता है और पेशेंट पैनिक हो जाता है, डॉक्टर साहब ये तो वापस इसमें कान में मवाद आने लग गई है या देखो क्या हो गया। पेशेंट बहुत दूर से भी कई बार क्या है चल के आता है, तो ऐसा नहीं है, ये कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर कुछ आपको लिक्विफिकेशन होके बाहर आ रहा है तो उसका हल्का सा क्लीन कर लेना है। एंड आप अपना रूटीन खाना पीना घूमना फिरना वाट एवर यू वांट सब कुछ हमारा काम कर सकते हो। दो प्रिकॉशन है मेन, कान में पानी नहीं जाने देना, दूसरी बात, कान के अंदर कुछ भी नहीं डालना है। और पीछे अगर आपको हल्का सा ऑइंटमेंट लगाना है, खाने में आपको बहुत स्पाइसी फूड, टाइट चीज़ें नहीं लेना है, बाकी नॉर्मल फूड आप ले सकते हो। खट्टा आप खा सकते हो। आपके दिमाग से ये निकाल देना चाहिए कि मेरे को नींबू, नारंगी और या टमाटर में नहीं खा सकता, क्योंकि विटामिन सी होता है, वो आपकी हीलिंग में मदद कर सकता है। इसके अलावा बहुत सारे कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं दोस्तों, जो हमारे पेशेंट जो कार्डियक मेडिकेशंस ले रहे हैं, ब्लड प्रेशर की दवाई चल रही है, डायबिटीज़ की दवाई चल रही है, you carry on your medications after the surgery. And surgery की जो मेडिसिन लिखते हैं उसके हम डॉक्टर साहब को आपको पता होता है कि कौन कौन सी दवाई ये जो दवाइयों के साथ दे सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि कोई डायबिटीज़ का पेशेंट है, अपने डायबिटीज़ की दवा बंद कर दिया तो आपका ब्लड शुगर फ्लक्चुएट कर गया, बीपी फ्लक्चुएट कर गया, दैट इज़ हार्मफुल. सो वो मेडिकेशंस आपको बंद नहीं करनी है, कैरी ऑन करना है और जब डॉक्टर ने बुलाया है वापस आपको दिखाना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और है दोस्तों, बहुत बार क्या होता है कि कोई बार कोई मेडिकेशंस होती हैं उसके कारण जीआई अपसेट हो जाता है, पेशेंट को क्या है वोमिटिंग होती है या डायरिया हो जाता है। पेशेंट क्या करता है कि उसको बंद कर देता है और दस दिन बाद कहता है मैंने तो ये सारी दवाई बंद कर दी थी, दिस इज़ द रॉन्ग. आपको डेफिनेटली कोई दवाई से प्रॉब्लम है, you just call to your doctor and आप उनसे पूछ सकते हो डॉक्टर साहब ये दवाई चल रही थी इससे ये प्रॉब्लम है, so he change the medications. Healing के लिए मेडिकेशंस होती हैं, अंदर पेन किलर्स होती हैं, एंटीबायोटिक्स होती हैं, बी कॉम्प्लेक्स होती हैं, डीकंजेस्टेंट दवाइयाँ होती हैं, तो हमें बंद नहीं करना है। आप कॉल करके लोकल जो मेडिकेशन हॉल है वहाँ पे आपको डॉक्टर नई दवा निकला देंगे आपको। सो, ये प्रोटोकॉल दोस्तों आपको फॉलो करना है। एंड जो है ईयर सर्जरी के बाद जो है यूजुअली जिससे हमारी जो अच्छी सर्जरी हुई है वो और बेहतर हमारे रिजल्ट आ सक, आ सकें। So I think this information really useful for you after the ear surgery, जो हमें प्रोटोकॉल यूजुअली फॉलो करना है। And definitely this is useful information you can share to your family, friends and colleagues just to create awareness regarding the post op protocol of ear surgery. Thank you.